हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sabka digital college पर। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस से, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने चैप्टर टू के नौ क्वेश्चन तक कंप्लीट करवा दिया था। उसके बाद आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस से। क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या कह रहा है कि भूपार्टी में सर्वाधिक मात्रा में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व कौन से होते हैं। तो इसका ऑप्शन दिया हो, ए ऑप्शन दिया हो आयरन, बी ऑप्शन दिया हो ऑक्सीजन, सी ऑप्शन सोडियम और डी ऑप्शन दिया हुआ है मैग्नीशियम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट है। ऑक्सीजन सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। ठीक, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है निम्नलिखित, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से शुद्ध पदार्थ छांटिए। इसमें से आपको जो शुद्ध पदार्थ होते हैं उनको छांटना है। पदार्थ हमारे कौन कौन से दिए होंगे? सिलिकॉन, दूध, शहद, ग्लूकोज, पीतल, साबुन। तो इसमें सही से पदार्थ, सही पदार्थ कौन सा होगा? ए ऑप्शन दिया सिलिकॉन, दूध, ग्लूकोज, बी ऑप्शन दिया होगा सिलिकॉन, ग्लूकोज, सी ऑप्शन दिया हुआ सिलिकॉन, साबुन, पीतल, ग्लूकोज, डी ऑप्शन दिया हुआ ग्लूकोज, पीतल, साबुन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, इसका राइट हो जाएगा सिलिकॉन, ग्लूकोज। ठीक है, बी ऑप्शन इसका राइट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है अंतराणुक बल नगण्य होता है, मतलब ना के बराबर अंतराणुक बल किसमें होता है। देखिए अंतराणुक बल सबसे अधिक ठोसों में पाया जाता है, लेकिन इसमें पूछा है कि अणु में नगण्य मतलब ना के बराबर किसमें होता है। तो ए ऑप्शन दिया ठोस में, ठोस तो हो नहीं सकता, बी ऑप्शन दिया द्रव में, सी ऑप्शन दिया हुआ गैस में और डी ऑप्शन दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन इसका राइट हो, यानी गैसों में सबसे नगण्य मान के चलते हैं, इसीलिए गैस के अणु दूर दूर होते हैं बहुत ज़्यादा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा कि निम्न पदार्थ ऊर्ध्वपातज हैं। पहला दिया है सल्फर, दूसरा दिया है नौसादर, तीसरा दिया है बर्फ और डी ऑप्शन दिया हुआ है कोयला। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा नौसादर। दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया इस क्वेश्चन को। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह में देखते हैं क्रिस्टलीय ठोस है, यानी कि क्रिस्टल जो होता है वो ठोस किस प्रकार का, कांच, प्लास्टिक, रबड़ और शर्करा। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, यानी कि शर्करा जो है क्रिस्टलीय ठोस होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका दो हज़ार नौ में पूछा गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो है इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आ भी सकता है आपके एग्जाम में, इस पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्यों?
तो इसके एक ऑप्शन दिया हुआ जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, दूसरा ऑप्शन दिया जल का क्वथनांक कम हो जाता है, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ कि दाब स्थिर रहता है, और डी ऑप्शन दिया है कोई पदार्थ बाहर नहीं निकल पाता इसलिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन इसका राइट है, यानी कि जल का क्वथनांक जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह पे चलते हैं। सोलह में पूछा है कि गैस द्रव की द्रव की वह अवस्था है जिसका ए ऑप्शन दिया हुआ आयतन तथा आकार दोनों निश्चित होते हैं, बी ऑप्शन दिया हुआ आयतन निश्चित होता है तथा आकार निश्चित अनिश्चित होता है, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है कि आयतन निश्चित आयतन अनिश्चित तथा आकार निश्चित होता है, डी ऑप्शन दिया हुआ कि आयतन आकार दोनों अनिश्चित होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, आयतन तथा आकार दोनों अनिश्चित होते हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सत्रह। इसमें पूछा गया है कि तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा है निम्न में से कौन सा उत्फुल्ल पदार्थ है। तो इसमें से पहला दिया है M G S O four, दूसरा दिया है N O two C O three dot दो टाइम एच टू ओ, तीसरा दिया है Z N S O four, चौथा दिया है N A H C O three, दो हज़ार आठ में पूछा गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, N two N A two C O three dot two time H two O. Question number अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह में पूछा है कि बिना गर्म किए किसी ताप पर किसी द्रव की सतह के अणुओं के धीरे धीरे वायु में मिलने की क्रिया को क्या कहा जाता है। मतलब किसी पानी को अगर गर्म यानी द्रव को गर्म ना किया जाए फिर भी उसके धीरे धीरे अणु जो है ऊपरी सतह के वो वायु में मिलने लगते हैं, उस क्रिया को क्या कहा जाता है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है क्वथनांक, दूसरा दिया है निर्वात आवासन, तीसरा ऑप्शन दिया बाष्पन, चौथा ऑप्शन दिया है आसवन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन इसका राइट है, बाष्पन, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा गया है कि जब बर्फ़ पिघलती है तो अणुओं की स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। पहला ऑप्शन दिया अपरिवर्तित रहती, दूसरा ऑप्शन दिया घटती है, तीसरा ऑप्शन दिया है बढ़ती है, और डी ऑप्शन दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन राइट है, यानी कि घटती है इसकी स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बीस देते हैं कि ऊर्ध्व ऊर्ध्वपातन में सर्व क्रिया होती है, सर्वप्रथम क्रिया होती है। पहला ऑप्शन दिया है गर्मी पाकर अणुओं की गतिज ऊर्जा में अत्यधिक वृद्धि, दूसरा ऑप्शन दिया है अणुओं के बीच आकर्षण बल, तीसरा ऑप्शन दिया है ठोस का द्रव में अल्पकाल के लिए परिवर्तन, डी ऑप्शन दिया अणुओं की स्वतंत्र हो जाना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन इसका राइट है, गर्मी पाकर अणुओं की गतिज ऊर्जा में अत्यधिक वृद्धि हो जाना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं कि पृथ्वी में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाली धातु कौन सी होती है। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान दीजिएगा इस पर। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है लोहा, दूसरा ऑप्शन दिया तांबा, तीसरा ऑप्शन दिया है एल्युमिनियम, चौथा ऑप्शन दिया हुआ है चांदी। तो क्या इसका राइट आंसर होगा? इसका हमें कमेंट में लिखकर बोलना, ठीक है, और बताना क्या इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं कि जल में घुलनशील अशुद्धियों अशुद्धियाँ इसके इसके क्वथनांक को कम कर देती हैं। दूसरा ऑप्शन दिया है क्वथनांक को बढ़ा देती हैं, तीसरा ऑप्शन दिया हिमांक को बढ़ा देती हैं, चौथा ऑप्शन दिया हिमांक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन राइट है, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ओके, चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन को, देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर तेईस दिया है कि नौसादर और नमक को पृथक मतलब होता है अलग किया जा सकता है, यानी कि नौसादर और नमक को क्या अलग किया जा सकता है। तो इसमें पहला ऑप्शन दिया है क्रिस्टल द्वारा, प्रभाजी क्रिस्टलन द्वारा, और दूसरा है ऊर्ध्वपातन द्वारा, और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन इसका राइट है, ठीक है। और 2014 में आपको इस क्वेश्चन को पूछा गया, यानी कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपका। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा है कि निम्नलिखित में से रासायनिक परिवर्तन नहीं है कौन सा? कोयले का जलना, दो बी ऑप्शन है दूध का सड़ना, सी ऑप्शन है बाष्प का बनना, डी ऑप्शन है जल का निर्माण। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, बाष्प का बनना। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया है कि धातु के बर्तन में रखा दूध निम्न में से किस परिस्थिति में सर्वाधिक शीघ्रता से ठंडा हो जाता है, कि किस कंडीशन में ठंडा होगा। देखिए क्वेश्चन है, उसके आंसर दिए हुए हैं।
आंसर क्या दिया हुआ है? आंसर दिया हुआ है जब बर्तन के ढक्कन पर पर्याप्त बर्फ़ रखी जाएगी तो ठंडा होगा। दूसरा ऑप्शन दिया जब दूध के बर्तन को बर्फ़ के सिल्ली पर रख दिया जाए तो ठंडा होगा, यानी कि और सी ऑप्शन दिया है जब बर्फ़ को बर्तन के चारों ओर रख दिया जाएगा तो ठंडा होगा। डी ऑप्शन दिया है उपरोक्त सभी दशाओं में समान समय लगेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन इसका राइट है, जब बर्तन, जब बर्फ़ को बर्तन के चारों ओर रख दिया जाएगा। यानी कि जब आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं कहीं जो बर्फ़ बेचते हैं और जो पेप्सी बर्फ़ के अंदर रखते हैं तो पेप्सी के चारों ओर बर्फ़ लगाया जाता है, ना कि उसके ऊपर या फिर उसके नीचे रखने से। यानी कि चारों ओर एरिया ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए चारों तरफ से ठंडा करेगा। तो इसका राइट आंसर सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखते हैं छब्बीस क्या है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में पूछा है, 2006 में पूछा गया इस क्वेश्चन को, तो इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा तत्व है, सिलिकॉन, कांच, मैग्नीशियम, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन इसका राइट है, मैग्नीशियम जो है वो आपका तत्व होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में पूछा गया है कि फिटकरी K two S O four dot A L two S O four का होल थ्राइल डॉट टू चौबीस टाइम एच टू ओ है, क्षारीय लवण, अम्लीय लवण, उदासीन लवण और द्विक लवण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। ठीक है, तो आज की वीडियो हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले चैप्टर में और अगली वीडियो में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के रखें। हम आपको पूरा गाइडेंस करेंगे कि किस तरीके से कॉलेज लेना है, किस तरीके से अच्छी ब्रांच में एंट्री लेनी है। Okay, bye bye, take care.